नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है PS CLASSES में। जैसा कि आप जानते हैं, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणिक सूचना लेकर PS CLASSES प्रयागराज से प्रेजेंट होता है। तो ऐसे में दोस्तों बिग ब्रेकिंग न्यूज निकल करके आ रही है, बड़ी खबर है। CTET APPEARING अभ्यर्थियों को मिला बीपीएससी फेज टू शिक्षक भर्ती में मौका क्या, इस पर हम बात करने वाले हैं। APPEARING के छात्र जो है उग्र हो चुके हैं और जो है दीपावली न मनाने के लिए बिल्कुल जो है यहां पर चेतावनी दे दिए हैं बिहार सरकार को। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए दोस्तों देखते हैं, बिहार शिक्षक भर्ती में एक नया मोड़ आ रहा है। CTET APPEARING वाले छात्र जो है एकजुट हो गए हैं और बीपीएससी फेज टू की शिक्षक भर्ती में मौका चाहते हैं। इसको लेकर के उन्होंने अल्टीमेट दे दिया है कि हम दीपावली का त्यौहार नहीं मनाएंगे और हर हाल में जो है CTET APPEARING को जब मान्य किया जाएगा तभी हमारी दीपावली होगी। तो आइए दोस्तों देखते हैं बड़ा अपडेट क्या निकल करके आ रहा है।
एक बड़ी खबर के साथ पटना के गांधी मैदान में गांधी मूर्ति के पास काफी संख्या में टी CTET APPEARING अभ्यर्थी यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं और सरकार को आंदोलन की चेतावनी दी गई है। आपको ये बता दें, ये लोग अपने घर पर दिवाली नहीं मनाने का फैसला लिए हैं। बिहार के अलग-अलग जिलों से अभ्यर्थी पटना पहुंचे हैं। अभ्यर्थियों ने कहा है कि इस बार हम दिवाली सीएम और डिप्टी सीएम के आवास के बाहर मनाएंगे और अगर हमारी मांगों को नहीं सुना गया तो आंदोलन भी करेंगे। CTET APPEARING अभ्यर्थी लगातार मांग कर रहे हैं कि जिस तरह टीआरई एक में CTET APPEARING अभ्यर्थियों को यहां पर मौका मिला था, उसी तरह टीआरई टू में भी CTET APPEARING अभ्यर्थियों को यहां पर मौका मिले।
तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा, यहां पर टीआरई टू में जो है CTET APPEARING अपने लिए मौका चाहते हैं और इसे लेकर के सरकार को अल्टीमेट दे दिया गया है। तो दोस्तों पल पल की खबर आप तक आपका अपना PS CLASSES पहुंचा रहा है। आप सभी को उम्मीद बनाए रखना है, आपकी आवाज को भी PS CLASSES उठा रहा है। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर पल की अपडेट आप तक पहुंच सके। लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि आपकी आवाज जो है बिहार सरकार तक जो है PS CLASSES पहुंचा रहा है। Thanks for watching my video.